सब्सक्राइब कीजिए the perfect classes channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 21 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। class 6 की worksheet है, विषय है गणित, डेट है 8 DECEMBER 2020। ठीक है, टॉपिक है बच्चों दशमलव दशांश, दशमलव को दशांश भी कहते हैं। ठीक है, भीम और जग्गू ने अपनी अपनी कलम की लंबाई मापी। भीम की कलम 7 सेंटीमीटर 5 मिलीमीटर लंबी और जग्गू की कलम 8 सेंटीमीटर 3 मिलीमीटर लंबी। तो देखो ये जग्गू की कलम मान लो आप और ये भीम की कलम हो गई। क्या आप दशमलव का प्रयोग करते हुए इन लंबाइयों को सेंटीमीटर में व्यक्त कर सकते हैं? हम जानते हैं कि 10 मिलीमीटर बराबर 1 सेंटीमीटर होता है, इसलिए 1 मिलीमीटर बराबर 1/10 सेंटीमीटर या एक दशांश सेंटीमीटर में अगर हम लिखेंगे तो 0.1। दशांश का मतलब है बच्चों दशांश, जो दशमलव में संख्या लिखी जाती है। अब भीम की पेंसिल की लंबाई 7 सेंटीमीटर 5 मिलीमीटर है। ठीक है, तो इसे क्या लिखा जाएगा, 7 सही 5/10, क्योंकि ये दशांश में हमने लिख दिया 5 मिलीमीटर को। ठीक है, तो ये लिखा जाएगा 5/10, मतलब 7 सेंटीमीटर और 1 सेंटीमीटर के 5 दशांश। ठीक है, तो अब ये आ गया 7.5। ठीक है, अब ये 7.5 कैसा आ गया, देखो इसको करते हैं इससे मल्टीप्लाई, सात धाम सत्तर, और फिर जो मल्टीप्लाई होकर आता है उसे इसमें जोड़ देते हैं। ठीक है, तो ये कितना हो जाता है 75, सात धाम सत्तर और 5 जोड़ गए तो 75 हो गया। अब ये यहाँ आ गया 75/10। ठीक है, अब 75/10 आ गया। ठीक है, अब इसमें से देखिए एक ज़ीरो है तो एक अंक के बाद यहाँ पर पॉइंट लग जाता है, तो ये आ गया 7.5। ठीक है, तो ये फिर दशमलव में लिखने की ज़रूरत नहीं है, फिर ये हम दशमलव में ऐसे लिख देंगे अब दशमलव लगाकर। ठीक, अब आगे देखिए जग्गू की पेंसिल बताई हुई है। जग्गू की पेंसिल है 8 सही 3/10 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर और 1 सेंटीमीटर में होते हैं 3 दशांश, तो ये तो इसे भी ऐसे करेंगे, 8 सही 3/10 को इसे इससे मल्टीप्लाई करेंगे पहले, 10 अट्ठे 80 और इसे इसमें जोड़ देंगे, 80 और 3 83 हो गए, 83, और ये बटे में आ गए 10। ठीक है, अब एक ज़ीरो है तो इसका दशमलव में कैसे निकालेंगे, एक अंक के बाद दशमलव लगा देंगे, तो ये 8.3 आ गया। अब नेक्स्ट देखते हैं क्या 2.3 क्या है।
स्पष्टीकरण देखिए, बाईं ओर टू है जो पूर्ण संख्या है, तीन दशांश स्थिति में है, क्योंकि ये वाली तो दशांश है और ये वाली पूर्ण संख्या है, ठीक है, क्योंकि ये दशमलव के इधर है तो ये दशांश है, जिसका अर्थ है तीन दशांश। अब इसका ये जो तीन है इसका अर्थ है तीन बटे दस, ठीक है, इसलिए दो दशमलव तीन दो और तीन दशांश हैं, ठीक है, मतलब इसमें दो पूर्ण संख्या है और तीन दशांश है, इसलिए इसे क्या लिखा जाएगा, टू पॉइंट थ्री लिखा जाएगा। अब आगे देखिए बच्चों, इसमें देखिए ढाई क्या है, ज़ीरो है, ठीक है। अगर कोई संख्या होती ट्वेंटी या ट्वेंटी टू तब यहाँ टू आता, ठीक है, ढाई के स्थान पर दो आता। अब लेकिन यहाँ बस एक इकाई का अंक है, दो संख्या है, तो यहाँ ढाई के स्थान पर कुछ नहीं आएगा और दशांश के स्थान पर क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा, क्योंकि दशमलव में दो दशमलव तीन है, ठीक है। अब देखते हैं आगे, निम्नलिखित में से प्रत्येक को दशमलव के रूप में लिखिए। तो देखिए इन सबको हमें दशमलव के रूप में लिखना ही नहीं, पहले ये तो इजी है, इन दोनों को इजी करके लिखना है और निम्नलिखित दशमलव को तालिका में लिखना है इन तीनों को, ठीक है। तो करते हैं इसे, देखिए इसे हमने लिखा पहले को पाँच बटे दस का आंसर होगा ज़ीरो दशमलव पाँच। क्यों होगा, मैंने आपको बताया था कि दशमलव में बदलने के लिए जितनी ज़ीरो हो नीचे उसके एक अंक के बाद ज़ीरो आ जाएगी। जैसे पाँच बटे दस है तो ये एक ही अंक है यहाँ पर, तो एक अंक के बाद यहाँ दशमलव लग जाएगा और यहाँ ज़ीरो लगा दी, तो ये ज़ीरो दशमलव पाँच आ गया। नीचे सौ होता तो यहाँ अगर दो अंक होते तो दो लगता, अदरवाइज ज़ीरो दशमलव ज़ीरो फाइव होता, ठीक है बच्चों। अब आगे देखते हैं, आगे क्या है, चार से ही दो बटे दस। तो पहले हम क्या करेंगे, इसे इससे मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। मैं यहाँ करके दिखा देती हूँ अलग, क्योंकि ये तो आपको ऐसे ही करना है बस आंसर जैसे यहाँ दिया हुआ है। चार से ही दो बटे दस, पहले इसकी इससे मल्टीप्लाई करेंगे, दस चौक चालीस, फिर इसे इससे जोड़ देंगे, बयालीस बटे दस आ गया, ठीक है। ये ऐसे मिल गया हमें। अब यहाँ देखिए एक ही ज़ीरो है नीचे, तो हम एक ही संख्या के बाद यहाँ पर मतलब दशमलव लगा देंगे, तो ये संख्या आ गई हमारे पास फोर पॉइंट टू, ये आंसर आ गया। अब इसे करेंगे सी को, तो देखिए बच्चों इसे सॉल्व कैसे करेंगे, तीन के नीचे आप एक मान लो, ठीक है, फिर जैसे हमने लास्ट में किया था, क्या करेंगे इनको सॉल्व करने के लिए, इसको इसके हर से गुणा करेंगे और इसको भी इसके हर से गुणा करेंगे, ठीक है, और इसको इसके हर से गुणा करेंगे और इसको भी इसके हर से गुणा करेंगे। तो देखते हैं दोनों दोनों तरफ के भिन्नों की संख्या को एक दूसरे के हर से गुणा करेंगे। तो यहाँ आ जाएगा हमारे पास तीन गुणा दस बटे में एक रखा था हमने यहाँ, एक गुणा दस, ठीक है, इससे गुणा हो रही है। ऐसे ही प्लस में सात की अब एक से गुणा होगी और दस की भी एक से ही गुणा होगी, इसके हर से गुणा होगी इन दोनों की। तो ये आ गया बराबर में तीस धाम, तीन धाम तीस आ गया, एक दस की एक से गुणा करी दस आ गया, सात एकम सात आ गया, प्लस का निशान ऐसे ही रहा यहाँ पर, दस एकम दस आ गया। अब दोनों का कॉमन इसे समान हर करने के लिए किया जाता है, तो एक ही हर आ गया हमारे पास दस, और जब हम तीस और सात को जोड़ेंगे तो ये आ गया सैंतीस, सैंतीस बटे दस। अब देखिए ज़ीरो एक ही है ना, तो एक संख्या के बाद हमने यहाँ दशमलव लगा दिया, सात के बाद तो ये हमें संख्या मिल गई, दशमलव में बदल गई ये संख्या। अब इसमें क्या करना है बच्चों, निम्नलिखित दशमलव को तालिका में लिखिए। तो ये तीन संख्याएं दी हुई हैं, देखिए ये इसमें इकाई है, ढाई के स्थान की संख्या नहीं है, तो इसे देखिए हम यहाँ लिख देंगे, इकाई के स्थान पर हमने लिख दिया सात, क्योंकि ढाई के स्थान पर पूर्ण संख्या कुछ है नहीं, बस सात दिया हुआ है। और दशांश के स्थान पर दशमलव में इन्होंने दिया हुआ है सात, उसे हम टेबल में यहाँ लिख देंगे। अब यहाँ है दूसरी संख्या तेरह दशमलव छः, तो तेरह में एक को ढाई के स्थान पर रखेंगे, तेरह में तीन को, अब तेरह संख्या है तो इकाई के स्थान पर तीन रखा जाएगा ना, तो हमने यहाँ रख दिया, ढाई के स्थान पर एक रखा जाएगा, हमने यहाँ रख दिया। और दशमलव में छः है तो वो कहाँ पर रखा जाएगा, यहाँ पर दशांश वाले स्थान पर, ठीक है। अब ऐसे ही पंद्रह दशमलव तीन में एक को ढाई के स्थान पर, पाँच को यहाँ और तीन यहाँ दशांश वाले स्थान पर रखा जाएगा, ठीक है बच्चों। तो ये आप ऐसी टेबल बनाकर लिख देंगे। ये आपकी worksheet सॉल्व हो गई है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.